मोदी सरकार द्वारा Rafale deal में भ्रष्टाचार, रिश्वत और मिलीभगत को दफनाने के लिए एक ऑपरेशन कवर अप चल रहा है और वो फिर से उजागर भी हो रहा है। भाजपा सरकार ने राष्ट्रीय सुरक्षा को बलिदान कर दिया, जो हमारी भारतीय वायुसेना के हित उनको खतरे में डाला और देश के खजाने को हजारों करोड़ रुपए का नुकसान करवाया। पिछले पांच वर्षों में संदिग्ध Rafale deal में जो प्रत्येक आरोप है, जो हम लोगों ने यहां बैठकर कई बार आपसे साझा किए, आप लोगों ने मीडिया में चलाए, और जो प्रत्येक पहेली है, उन सब का इशारा अब इशारा नहीं रह गया, स्पष्ट तौर पे देश की सत्ता में बैठे उच्चतम नेतृत्व तक जा रहा है। ऑपरेशन कवर अप में जो नवीनतम खुलासा है, राफेल के भ्रष्टाचार को दफनाने के लिए किस तरह मोदी सरकार ने सीबीआई और ईडी के साथ मिलकर एक साठगांठ करके कैसे इस पूरे मामले को रफा दफा करने का प्रयास किया। चार अक्टूबर दो हज़ार अठारह को, महत्वपूर्ण दिनांक चार अक्टूबर दो हज़ार अठारह को भारतीय जनता पार्टी के दो पूर्व मंत्री यशवंत सिन्हा, अरुण शौरी जी और एक वरिष्ठ वकील ने राफेल सौदे में बड़े पैमाने पर भ्रष्टाचार का हवाला देते हुए उस वक्त के सीबीआई के निदेशक को अपना पूरा हलफनामा, शिकायत का पुलिंदा, एक फाइल सौंपी। यह हुआ चार अक्टूबर दो हज़ार अठारह को। दूसरा महत्वपूर्ण दिनांक ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार अठारह, यह खुलासा अभी कल ही हुआ है। ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार अठारह को मॉरिशस सरकार के अटॉर्नी जनरल ने राफेल से जुड़े कमीशन के कथित भुगतान के संबंध में सीबीआई को दस्तावेज दिए। ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार अठारह को अटॉर्नी जनरल मॉरिशस के सीबीआई को पूरा एक फाइल सौंपते हैं और तेईस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को प्रधानमंत्री की अगुवाई वाली एक समिति सीबीआई के निदेशक आलोक वर्मा को मध्यरात्रि में तख्ता पलट करके हटा देती। देखिए कितना रोचक ये संयोग है, प्रयोग है, जो भी है आपके सामने है।
चार अक्टूबर को शिकायत होती है राफेल पे, ग्यारह अक्टूबर को मॉरिशस के अटॉर्नी जनरल एक और फाइल देते हैं राफेल से के जो मिडिल मैन है उस उसके ऊपर, लेकिन तेईस अक्टूबर तक कोई इंक्वायरी नहीं ऑर्डर होती। बजाय इंक्वायरी ऑर्डर होने के तख्ता पलट हो जाता है सीबीआई में। सीबीआई में आधी रात को रेड होती है, सरकार खुद रेड कर रही सीबीआई में। आलोक वर्मा को हटाया जाता है और अपने चहेते नागेश्वर राव को सीबीआई का निदेशक बना दिया जाता है। यह प्रधानमंत्री की अगुवाई वाली समिति करती है, कोई और नहीं करता, प्रधानमंत्री स्वयं यह काम कर रहे हैं। मोदी सरकार और सीबीआई ने पिछले छत्तीस महीने में, यह तो हुआ जी दो हज़ार अठारह तक की बात, दो हज़ार अठारह से शुरू करिए और आज नवंबर की नौ तारीख दो हज़ार इक्कीस में हम बैठे हैं, तो छत्तीस महीने में कमीशन और भ्रष्टाचार के सबूतों पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं की? इस मामले को क्यों दफनाया गया? मोदी सरकार ने मध्यरात्रि जो तख्ता पलट सीबीआई में करके प्रमुख को हटाया था, वो क्यों हटाया? उस निर्णय के राफेल से क्या संबंध है? राफेल घोटाला सिर्फ कोई साठ पैंसठ करोड़ रुपए के रिश्वत का घोटाला नहीं है, सिर्फ उतना ही मुद्दा नहीं है। यह इस देश का सबसे बड़ा रक्षा सौदा है और इसलिए कह रहे हैं हम सबसे बड़ा रक्षा घोटाला है। कांग्रेस और यूपीए की सरकार ने अंतर्राष्ट्रीय टेंडर के जरिए, जब वो टेंडर खुला, एल वन आया, पांच सौ छब्बीस करोड़ रुपए प्रति लड़ाकू विमान उसमें कीमत आई। बातचीत शुरू हुई, नेगोशिएशंस होती हैं, इतनी बड़े रक्षा सौदे में ऐसा नहीं होता कि एक रात में हो जाता है। मोदी सरकार ने क्या किया? हम तो दो हज़ार चौदह में हार गए। मोदी सरकार ने वही राफेल लड़ाकू विमान बिना किसी टेंडर के सोलह सौ सत्तर करोड़ में खरीदा। पांच सौ छब्बीस करोड़ में हमने सौदा किया, सोलह सौ और हमने टेंडर के माध्यम से किया। सोलह सौ सत्तर करोड़ में बिना टेंडर के छत्तीस विमान नरेंद्र मोदी जी ने लिए। ये रट गया हमको, आपको भी रट गया होगा, देश को भी अब रट गया है।
और सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है, दोनों में अंतर क्या है यूपीए के राफेल सौदे में और मोदी के राफेल सौदे में? मैं मोदी सरकार भी नहीं कहूंगा, मोदी जी का पर्सनल राफेल सौदा था ये। उसमें अंतर यह है कि एक तो कीमत का अंतर मैंने आपको बता दिया, पांच सौ छब्बीस करोड़ की चीज सोलह सौ सत्तर करोड़ में ली गई। दूसरा, ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी, तकनीक का, प्रौद्योगिकी का हस्तांतरण, जो सबसे महत्वपूर्ण, और भी कई महत्वपूर्ण हमारे सौदे में मुद्दे थे, बिंदु थे, लेकिन यह बहुत महत्वपूर्ण बिंदु था कि एक सौ आठ विमान एक सौ छब्बीस में से हिंदुस्तान में बनने थे। हमें टेक्नोलॉजी पांच सौ छब्बीस करोड़ में ना केवल विमान मिल रहे थे, टेक्नोलॉजी भी मिल रही थी। मोदी जी के सौदे में सोलह सौ सत्तर करोड़ का विमान बिना टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के खरीदा गया। तीसरा महत्वपूर्ण अंतर, एक सौ छब्बीस विमानों को घटाकर छत्तीस कर दिया गया। देखिए मैं वापस से गिना देता हूं। नंबर एक, बिना टेंडर के किया गया। नंबर दो, पांच सौ छब्बीस करोड़ की चीज सोलह सौ सत्तर करोड़ में ली गई। नंबर तीन, बिना ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी, बिना तकनीक हस्तांतरण के। नंबर चार, एक सौ छब्बीस विमानों को घटाकर छत्तीस कर दिया गया। और महत्वपूर्ण बिंदु आ रहा है, पांचवां बिंदु, जो नो करप्शन क्लॉज था कि इसमें भ्रष्टाचार या कोई मिडिलमैन या कोई इन्फ्लुएंस पेडलिंग या कोई प्रभाव डालने का प्रयास ये नहीं होना चाहिए, ये यूपीए के टेंडर में था। ये आवश्यक होता है किसी भी रक्षा सौदे में, और इतना बड़ा रक्षा सौदा, सरकार में हम भी रहे हैं, पांच रुपए की भी चीज खरीदनी हो तो टेंडर के के जरिए होती है, एक प्रक्रिया के जरिए होती है। ये पांचवां सबसे महत्वपूर्ण बिंदु और सबसे महत्वपूर्ण अंतर यूपीए के राफेल सौदे में और मोदी जी के राफेल सौदे में था कि मोदी जी ने खुद आगे बढ़कर निजी तौर पर हस्तक्षेप करके रक्षा मंत्रालय को नजरअंदाज करके, बाईपास करके यह क्लॉज हटाया। ये इतना महत्वपूर्ण बिंदु है इस आज की प्रेस वार्ता का, यह हम पहले भी बता चुके हैं, लेकिन आज ये ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है कि मोदी जी ने खुद हस्तक्षेप करके नो करप्शन क्लॉज या इंटेग्रिटी क्लॉज हटाया।